हेलो जी तो यहां पर आज श्रीखन के लिए एकदम पर्फेक्ट दही कैसे जमाएंगे वो बतलब तरीका आप सभी के शार शेयर कर रही हूँ एक धही जमाने की जो तरीका है हलवाई जैसा वो मैं अल्रडी शेयर कर चुकी हूँ श्रीखन बनाने के लिए आप चाहो तो जो परतन में कोई पानी नहीं है सिर्फ एक बार जो हमारा पतीला है इसको गीला कर लिया बस और धोलिया इसके अंदर हमारा जो मिल्क है वो डाल दिया है पूरा एक लीटर दूद का बना रही हूँ यहां पर आप चाहो जितना श्रीखन बनाना उसे आप से बना सकते हूँ त जाता है तो आपका धाई एकदम खटा नहीं होगा तो इसके लिए और थिकनेस भी उसकी बढ़ जाती है और यहां पर जो मैंने डाई से तीन टेविल स्पून मिल्क पाउडर लिया है इसके अंदर जो भगोनी में दूद हमारा गरम हो रहा है उसी में से थोड़ा सा आ जाता है और जो अचा है आप चाहो तो रैइकूलर बिनक पाऊडर के भी बना सकते हो बहुत अच्छा लगता है और बहुत अच्छा मारा दही बनता है बस यह छोटी सी टिप्स थी इसके अंदर की मिल्क पाउडर डालने से थोड़ा सा दूद हलका सा टेक्शर चेंज जाता है और टेस्ट भी थोड़ा सा चेंज होई जाता है तो बस इसको बिल्कुल लगातार चलाते हुए फ्लेम हाई हाई रख लीजे जैसे भी रखनी है पर दूद को कंटीनिस चलाते रहें जिससे क्या होगा दूद है आपका लगे नहीं बस यह थोड़ी सी चीज को हमें ध्यान रखना है तो अल्मोस्ट हमारा दूद मीडियम टू हाई फ्लेम मेरा चल रहा है बस दूद में एक उबाली दूद में बहुत ख़दकार है इस तरह से नहीं सिर्फ अब दूद में जैसे देखी उबाल आया अब मैं यहां पर इस गैस को क्या करूंगी बंद कर दूँगी बस सिर्फ जैसे नॉर्मल हम धही बनाते हैं उसी तरह से हमें धही बनाना है बस हमने एक सिंपिल सी चीज इ अब क्या करेंगे यहाँ पर finger डालेंगे इसके अंदर और देखेंगे कि अच्छे से मतलब finger हमारी उस दूद को सहन कर सके इतना हमें दूद को गरम रखना है नहीं बहुत गरम नहीं बहुत ठंडा यहाँ पर मैंने एक डे टेविल स्पून गाड़ा दही ले लिया थोड़ा सा उसके अंदर डाला दूद उसी में से और जामन दे के इसे 5-6 गंटे के लिए सैट होने के लिए रख दिया अब जैसे ह हमारा धही एकदम बन चुका है इसको आप चाहो छेड़ने से पहले एक बर फ्रिज में रख दो ताकि और अच्छे से सैट हो जाए धही में देखिए बिल्कुल भी पानी नहीं है थोड़ा सा वीडियो में दिखनी रहा है दर्वाइस के उपर बहुत अच्छी सी लेयर मि भूलिए अगली वीडियो में आप सभी के साथ श्रीखंड की वेराइटी कैसे बनती हैं कुछ वेराइटी आप सभी के साथ शेयर करती हों चलिए बाइबाय थैंक्स फूर वाचिंग